हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel creative BOB पर। और आज की वीडियो में मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंग इफेक्ट सिखाने वाला हूं जिसका नाम है glitch इफेक्ट और RGB स्प्लिट और एलईडी स्क्रीन इफेक्ट। तो ये तीन इफेक्ट हम आज कवर करने वाले हैं। तो glitch इफेक्ट बनाना बहुत आसान है। glitch इफेक्ट सिर्फ दो इफेक्ट को कंपेयर, दो इफेक्ट को मर्ज करने से बन जाता है। तो ये पूरा इफेक्ट मैंने अपने लोगों पे बनाया है ताकि एक ही वीडियो के अंदर हम ये तीन तरह के इफेक्ट कवर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शुरू करेंगे कंपोजिशन से। तो यहाँ पे हमने गए और एक कंपोजिशन ले ली। कंपोजिशन का नाम रख लेते हैं glitch इफेक्ट। ठीक है, glitch इफेक्ट लिया। तो सबसे पहले हम एक बैकग्राउंड में एक लेयर ले लेते हैं, सॉलिड लेयर ले लेते हैं और ब्लू कलर की ले लेते हैं। ब्लू कलर की ही ठीक लगती है वैसे। ठीक है, तो मैं एक ये सॉलिड लेयर ले लेता हूँ। ये बैकग्राउंड हो गया। इसके ऊपर मैं अपना लोगो रख लेता हूँ जल्दी से। इस लोगो के अंदर इसको डिलीट कर देते हैं, ये कोई लेयर पड़ी हुई थी। तो ये आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि ये ऑलरेडी क्योंकि एनिमेटेड लोगो था तो इसकी लोगो हम लोगो में से एनिमेशन रिमूव कर दी है, तो इसलिए सब लेयर्स पे एकदम नॉर्मल पड़ा हुआ है। तो अब ये हमारे पास लोगो आ गया है। इस लोगो को रख लेते हैं, हमें जहाँ पे लगता है इसको यहाँ रख लेते हैं थोड़ा। अभी थोड़ा सेंटर सेंटर में लग रहा है। अब देखिए दोस्तों कि glitch इफेक्ट बनाने के लिए मैंने आपको बताया दो इफेक्ट चाहिए होते हैं। नंबर एक होता है कुछ बैकग्राउंड में कोई ऐसी चीज़ चाहिए जो अजीब तरीके से चल रही हो जिसको हम glitch में कन्वर्ट कर सकें। और आपको ये चीज़ बस अपने दिमाग में सेट कर लेनी है कि बहुत सारे बेहतरीन इफेक्ट, glitch इफेक्ट और बहुत तरह के जो एनिमेटेड स्टाइल्स होते हैं वो सब नॉइज़ से बनते हैं। तो देखिए हम एक काम करेंगे, हम फटाफट एक और लेयर ले लेंगे, इसका इसको ऐसे ही ले लेते हैं। इसके ऊपर जाते हैं, नॉइज़ में जाते हैं और फ्रैक्टल नॉइज़ ऑन कर देते हैं। अब ये देखिए ये अपने आप में एक इफेक्ट बना हुआ है और अगर मैं इसके एवोल्यूशन को चला दूं तो देखिए इसके अंदर एक एनिमेशन, अजीब सी एनिमेशन होती रहेगी जो ब्लैक एंड वाइट के थ्रू हो रही है। ठीक है ना, आप देख रहे हैं ब्लैक एंड वाइट कलर है और इसके थ्रू ये एनिमेशन इसके अंदर हो रही है। तो हमें क्या करना होगा, मेरे को एवोल्यूशन पे कोड लगाना होगा ताकि ये निरंतर चलता रहे। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, इसको 6 सेकंड की वीडियो बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एन दबाया, ये टाइमर यहाँ आ गया, राइट क्लिक करा और ट्रिम कर दिया। तो इतनी हमारी ये बन गई है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अब आगे क्या करना है। अब मेरे को ये इस पे एनिमेशन बनानी है। इसके दो तरीके हैं। नंबर एक कि मैं क्या करूँ कि यहाँ पे एवोल्यूशन पे यहाँ पे एक, इसको पहले ज़ीरो कर लिया, इसको भी यहाँ पे ज़ीरो कर लिया, ठीक है, या इसको यहाँ से रीसेट भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने की फ्रेम लिया और यहाँ तक क्योंकि मुझे एनिमेशन चलानी है तो यहाँ पे मैंने कर दिया, जैसे टू राउंड कर दिया मैंने, ठीक है। तो अब ये चलता ही रहेगा, ये देखिए। और अगर मुझे और स्पीड में चलाना है तो मैं इसको क्या करूँगा, मैं यहाँ पे आके थ्री राउंड कर दूँगा, three round, four round, five round कर दूँगा, ठीक है। तो ये ऐसे चलता रहेगा, ये देखिए, है ना। लेकिन अगर मेरे को चाहिए कि मैं इसमें कोई ऐसा कोड लगा दूँ जिससे मेरे को इसमें कोई की फ्रेमिंग ना देनी पड़े और ये चलते रहे, तो उसका भी तरीका होता है। यू दबाया, की फ्रेम हटा दिया, ऑल्ट के साथ यहाँ पे क्लिक करा और मैंने आपको एक कोड बताया था, उसका नाम था टाइम, टाइम इंटू मैंने कहा थ्री हंड्रेड सेमी कॉलन और बाहर क्लिक कर दिया। ये देखिए अब ये कोड यहाँ पे लग गया। अब क्या हुआ, इस कोड की वजह से इसका रेजोल्यूशन थोड़ा कम कर लेते हैं, हाफ कर लेते हैं ताकि जल्दी दिखाई दे। तो देखिए अब ये टाइम जो है, टाइम की स्पीड से इंटू थ्री हंड्रेड की स्पीड से चलता ही रहेगा, ये देखिए रुकेगा नहीं। तो मुझे कोई की फ्रेमिंग नहीं देनी पड़ी, टाइम के अकॉर्डिंग ये एक एनिमेशन बन गई। लेकिन मुझे जो glitch देना है, आपने जो glitch देखा होगा, glitch की जो शेप होती है ना, glitch की जो शेप होती है वो थोड़ा सा रेक्टेंगुलर टाइप की होती है, वो ऐसी नहीं होती जैसे सॉफ्ट लीनियर यहाँ पे हो रखा है। तो मैं एक काम करता हूँ, नॉइज़ का टाइप पहले ब्लॉक कर देता हूँ। ब्लॉक करते ये थोड़ा सा अब देखो ये ऐसा लगेगा कि बॉक्सेस में कुछ हो रहा है। तो अभी मैं इसको, इसको कुछ बनाता नहीं, सेम चीज़ बता देता हूँ कि एक तो हमें इस तरह की कोई एनिमेशन चाहिए होती है जिसको हम चला सकें। नंबर दो, जिसके ऊपर चलानी है उस लेयर के ऊपर हमें डिस्प्लेसमेंट का इफेक्ट लगाना होता है। डिस्प्लेसमेंट का ही इफेक्ट होता है डिस्टॉर्ट करने का, जिसकी वजह से हम इस तरह के कोई भी इफेक्ट को अचीव करते हैं किसी दूसरी लेयर पे। तो डिस्प्लेसमेंट मैप मैंने यहाँ पे ले लिया। तो कह रहे डिस्प्लेसमेंट लेयर कौन सी है, मैंने कहा ये वाली। इसका नाम हम चाहे तो चेंज भी कर लेते हैं, इसका नाम रख लेते हैं फ्रैक्टल नॉइज, ठीक है। अब मैंने इसको कर दिया यहाँ पे आके कि फ्रैक्टल नॉइज आ गया यहाँ पे, इस लेयर के हिसाब से इसको डिस्टॉर्ट करना है। तो देखिए अगर मैं इसको करता हूँ डिस्टॉर्ट तो क्या ये डिस्टॉर्ट हो रहा है? फ्रैक्टल नॉइज की लेयर पे इफेक्ट लगा हुआ है, इफेक्ट एंड मास्क, तो उसके थ्रू से हो रहा है। ये देखिए अब क्या है, क्योंकि अब ये एक अपने आप में एक थोड़ा सा glitch टाइप का इफेक्ट बन गया है, ये देखिए। लेकिन ये वैसा इंप्रेसिव नहीं है क्योंकि अभी ये बहुत अलग तरीके से बिहेव कर रहा है, है ना। तो मुझे चाहिए कि वो glitch करे, यहाँ थोड़ा लंबा लंबा glitch करे, तो उसके लिए इस इफेक्ट को भी ऑन कर लेते ताकि बैकग्राउंड को समझ सके हो क्या रहा है। ये देखिए क्योंकि ये ज़्यादा अपनी पोजीशन से हिल नहीं पा रहे हैं, ये सिर्फ इधर इधर ब्लिंक कर रहे हैं, बड़े छोटे हो रहे हैं, इसलिए इस तरह का इफेक्ट बन रहा है। इसका मतलब मुझे फ्रैक्टल नॉइज़ की जो लेयर है इसमें कुछ करना पड़ेगा। तो देखिए वो हम क्या कर सकते हैं। मैं सबसे पहले कॉम्प्लेक्सिटी में आता हूँ और देखता हूँ यहाँ पे अगर इसको थोड़ा और कॉम्प्लेक्स कर दें तो क्या होगा।
हम्म थोड़ा सा एक काम करते हैं, इसको ट्रांसफॉर्म में आते हैं, इसका यूनिफॉर्म स्केल हटाते हैं, क्योंकि मेरे को ये ऐसे विथ वाइज करना है glitch. तो मैंने इसकी विथ जो हाई कर दी, ये देखिए ऐसे, और जो इसकी हाइट है इसको मैंने पतला कर दिया ऐसे, तो ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे किस तरह के ग्लिचेस से बन गए हैं ना, ये इस तरह के यहाँ पे स्ट्रोक आ गए, चेंजेस हो गए। अब दूसरा एक काम करते हैं, ये तो लगभग ठीक लग रहा है और इतना रख लेते हैं इसको। उसके बाद मैं एक काम करता हूँ, इसका कॉन्ट्रास्ट थोड़ा सा और बढ़ाता हूँ। हाँ ये देखिए ब्लैक एंड वाइट किया तो और ज़्यादा डिस्टॉर्ट हो गया। अब मैं इसको हाइड करता हूँ थोड़ा सा, तो ये देखिए अब ये थोड़ा सा glitch इसके अंदर ज़्यादा बन गया है, ये देखिए, है ना। चलो तो यहाँ तक तो हमें आगे कहानी समझ में। अब चलिए लोगो लेयर को समझते हैं कि हमें करना क्या है। अब वो कह रहा है मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट कितना चाहिए, तो अगर मैं इसको बढ़ाता हूँ तो ये देखिए इतनी आगे तक ये glitch जा रहा है, ठीक है। और मुझे, हमें ऐसा इफेक्ट बनाना है। ये देखो अगर मैं यहाँ पे रब करूँ ऐसे तो मुझे ये इफेक्ट कुछ बनाना है इस तरीके का, तो इसका मतलब मुझे ये इससे बनाना होगा। तो इसको ज़ीरो कर देते हैं क्योंकि हम समझ गए हैं। और यहाँ पे कर दिया मैंने एक पॉइंट यहाँ पे ले लिया मैंने, यहाँ पे स्टॉप वॉच क्लिक कर दिया। अब वर्टिकल वाला समझ लेते हैं। वर्टिकल ये चैनल है कि आपको किस चैनल के थ्रू करना है, तो रेड में भी हो जाएगा ग्रीन में भी हो जाएगा, तो ग्रीन रख लेते हैं। अभी अगर मैं इसको ऐसे करूँ तो ये देखो ये ये वाला glitch है, ऊपर नीचे वाला glitch. अगर हमें ये वाला glitch चाहिए तो हम ये वाला glitch भी ले सकते हैं। तो आप पहले इसे खुद रब करके देख लो कि आपको समझ में आ रहा है, अगर आपको ठीक लगे तो आप मान लेना, ठीक है। तो जीरो करके इसको भी ले लेते हैं, हो सकता है इसकी भी हेल्प पड़े कहीं पर। तो अब क्योंकि आपने ये देख ही लिया तो आपको समझ में आ गया होगा glitch इफेक्ट बनाना कितना आसान है। बस आपको जो भी आप म्यूजिक लगाओगे glitch का उसके हिसाब से आपको इसको कंट्रोल करना है। तो अब एक काम करते हैं, जीरो हो गया, मैंने प्लस बटन दबाया और प्लस बटन दबाया तो ये मेरे पास फ्रेम आ गए, पाँच फ्रेम, दस फ्रेम और यहाँ तक एक वो है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे इसको कर देता हूँ ज़ीरो, यू दबाया मैंने, इसको मैंने दोनों की फ्रेम यहाँ पे ले लिए कि यहाँ पे मुझे कंप्लीट चाहिए। और उसके बाद यहाँ पे मैंने इसका ये डिस्प्लेसमेंट बढ़ा दिया, इतना बढ़ा दिया लगभग, थोड़ा सा ये भी बढ़ा लेते हैं, चलो नहीं इसको नहीं बढ़ाते, इसकी वजह से एंगल बन रहा है तो इसको नहीं हम बढ़ाते हैं, इसको इतना मैंने बढ़ा दिया, लगभग 600 कर देते हैं। अब देखिए हो क्या रहा है, ये यहाँ से आ रहा है और यहाँ पे बन रहा है, है ना। तो 20 फ्रेम पर ये यहाँ आ जा रहा है, इसको थोड़ा और बढ़ा के 200 कर देते हैं, 250 कर देते हैं। अब देखें, ठीक है, अब देखते हैं क्या हुआ है। हाँ तो ये हो क्या रहा है, ये बन रहा है और फिर थोड़ा स्लो बन रहा है, तो यहाँ पे आके इसको यहाँ रोक लेते हैं। अब देखते हैं, ठीक है, ये यहाँ पे glitch मुझे साफ दिखाई दे रहा है।
और उसके बाद मैंने पाँच फ्रेम पे आया, इसको थोड़ा सा glitch बढ़ाया लगभग चालीस के आसपास, और इसको वापस नॉर्मल कर दिया, ज़ीरो कर दिया। ठीक है, तो अब देखें क्या बना है। अगर मैं इसको glitch को सिर्फ यहीं तक एन दबा दूं इस एनिमेशन को देखने के लिए, ये थोड़ा जल्दी होना चाहिए। तो मैंने क्या करा, ये दोनों तीनों की फ्रेम पकड़े, ऑल्ट दबाया, इसको और जल्दी कर दिया। अब देखें, ठीक है, तो मुझे लगता नहीं है कि मुझे नीचे वाले फ्रेम की ज़रूरत पड़ेगी, इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं अभी के लिए। इन सबको मैंने पकड़ा, एफ नाइन किया, ठीक है, यहाँ पे आए, इन सारे फ्रेम को लिया, और मुझे चाहिए कि ये जो है, अब देखें क्या बनाइए। हाँ, अब ये सही लग रहा है, एकदम एकदम तेज़ी से लग रहा है, है ना। तो अब मुझे ये पता चल गया, ये जो है छोटा glitch है, ये मैंने बड़ा glitch बनाया है। तो अब मुझे अगर इसको एक बार और रिपीट करना हो तो मेरे को ये तीन कॉपी करने हैं फ्रेम, और जैसे मैंने कहा दो दूसरे सेकंड पे। अब जहाँ जहाँ पे म्यूजिक होगा मेरे को बस ये glitch वहाँ रख देना है, समझ गए। अगर मुझे लग रहा है कि मेरे को यहाँ रखना चाहिए तो मैं इसको यहाँ रख लेता हूँ, और अगर मुझे तुरंत दो बार चाहिए तो मैं इसको कॉपी करूँगा और यहीं पे इसके साथ चिपका दूंगा, तो अब ये दो बार होगा। ठीक है, तो ये तो हमने यहाँ पे अचीव कर लिया glitch इफेक्ट। तो दोस्तों ये आसानी से glitch इफेक्ट यहाँ पे बन गया है और ये एनिमेशन भी यहाँ पे बन गई है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ना एलईडी वाला इफेक्ट कैसे बनता है। जैसे कोई भी चीज़ जब स्क्रीन पे चलती है तो आपको पता है कोई भी चीज़ जो हम स्क्रीन पे बनाते हैं वो पिक्सल से बनी हुई होती है, है ना। तो अगर मुझे उसको थोड़ा एग्जैजरेट करना हो इफेक्ट को, तो मुझे हर चीज़ पिक्सल्स में चाहिए होगी, हर चीज़ जो है छोटे-छोटे स्क्वायर में चाहिए होगी, या हर चीज़ छोटी-छोटी, अ, स्क्वायर, स्क्वायर में चाहिए होगी। तो देखिए वो कैसे करते हैं। आपको एक इफेक्ट याद होगा, मैं, मैंने आपको करवाया था जब मैं आपको सिमुलेशन मेन्यू करवा रहा था। सिमुलेशन में ही होता है मेरे ख्याल से, cc ball action. तो cc ball action देखो क्या कर देता है, ये हर चीज़ को एक छोटी-छोटी बॉल में, एक-एक पिक्सल में ब्रेक कर देता है। इसके इफेक्ट बहुत सारे हैं। मैंने आपको ये वाला इफेक्ट बताया था कि जैसे अगर कोई चीज़ मेरे को बॉल्स में कन्वर्ट करनी हो, इस तरह से हम एनवायरनमेंट बना सकते हैं। और अगर मैं इसको छोटा करूँगा तो ये यहाँ से आके ये यहाँ पे बन भी जाएगा। तो अभी क्योंकि मैंने ये वाला इफेक्ट भी इस पे लगा दिया तो glitch तो इसके साथ भी काम करेगा। ये देखिए, और कितना सुंदर भी लगेगा ये इफेक्ट, ये देखिए।
लेकिन अभी क्या है, अगर मैं इनको पिक्सल्स मान लूँ तो ये पिक्सल्स बहुत बड़े हैं, तो मुझे इनका साइज छोटा करना पड़ेगा लगभग, ताकि कुछ स्क्रीन टाइप का लगे, है ना। अब ये थोड़ा सा एलईडी स्क्रीन टाइप का लग रहा है, और अगर मैं इसकी स्पेसिंग बढ़ा के आठ कर दूं तो क्या होगा, देखिए ये मैंने आपको पहले भी बताया कि जो इफेक्ट होते हैं ना, ये पूरे हिट एंड ट्राई बेसिस पर है। आपको हिट एंड ट्राई करना पड़ेगा और जब कोई अच्छा इफेक्ट आपको नज़र आ जाएगा तो आपको समझ में आ जाएगा वो कैसे बनाना है। अब देखिए हो क्या रहा है, ये अच्छा तो लग रहा है, अगर इसको फोर्टी कर दें ठीक लग रहा है, लेकिन इसकी इस हिसाब से हुआ क्या है, इसकी लाइटनिंग बड़ी कम हो गई है। तो इसकी लाइटनिंग बढ़ाने के लिए इस पे हम ग्लो भी डाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे देखिए, अगर आपको यहाँ से इफेक्ट कंट्रोल नहीं करने तो आप यहाँ पे इफेक्ट एंड प्रीसेट में भी सर्च कर सकते हैं ग्लो। अगर आप नाम से ही टाइप करेंगे तो वो इफेक्ट यहाँ आ जाएगा, और मैंने उसे इस लेयर पे ड्रॉप कर दिया, ग्लो आ गया और ग्लो इस पे लग भी गया। अब देखिए ग्लो कितना चाहिए मुझे, तो ग्लो मैंने कहा अगर मैं इसको थ्रेशोल्ड को कम करूं और रेडियस बढ़ाऊं तो ग्लो ठीक लग रहा है। अब इंटेंसिटी बढ़ाएं तो, क्योंकि आपको पता होगा एलईडी स्क्रीन पे जब कुछ होता है तो शाइन करता है, है ना। तो ये हमने कुछ ऐसा इफेक्ट बना लिया है। अब मैं चाहता हूँ कि जब दूसरा glitch हो ना, तो दूसरे glitch के टाइम ये धीरे-धीरे बॉल्स जो है कन्वर्ट हो जाए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे नंबर एक तो हमें, अगर मैं इसको ज़ीरो कर लेता हूँ ये इफेक्ट पूरा ख़त्म हो जाता है, नहीं होता। तो मुझे एक तो इसका चाहिए थ्रेशोल्ड का, एक मैंने इसका लिया, एक मैंने इंटेंसिटी का लिया, इन तीनों के मैंने की फ्रेम ले लिए, यू दबाया, ठीक है, ये तीनों की फ्रेम यहाँ आ गए। और दूसरा मेरे को बॉल्स ख़त्म करने के लिए मुझे चाहिए होगा कि मैं अगर इसको ज़ीरो कर दूं तो ये ख़त्म हो जा रहा है, और अगर मैं स्कैटर नहीं करना चाहता इसको बढ़ा दूं तो इससे इफेक्ट बदल जा रहा है, हमें ये भी चेंज नहीं करना। और अगर मैं बॉल्स बढ़ाता हूँ तो ये नॉर्मल होने लगता है, थोड़ा सा देखना पड़ेगा। तो अभी एक काम करते हैं, इसको यहाँ पे ले लेते हैं, इफेक्ट को, बॉल वाले इफेक्ट को यहाँ ले लेते हैं, ठीक है। और एक बार इस लेयर पे फिर यू दबाते हैं, देखिए सारे की फ्रेम हमारे पास आ गए यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, जब ये यहाँ पे glitch होगा तो सबसे पहले हम यहाँ पे आ जाते हैं और इसको ज़ीरो कर देते हैं ग्लो को, इसको ज़ीरो कर देते हैं और इसको ज़ीरो कर देते हैं। ये हो गया नॉर्मल, ग्लो तो ख़त्म हो गया इसके ऊपर से दोस्तों। अब हमें जो बॉल्स है इसको देखना है कि हमने पहले इसको ज़ीरो कर दिया, इसको ज़ीरो कर दिया, ठीक है, इसको बढ़ाया, नहीं आया, दो किया, दो ग्रेड, कुछ नहीं हो रहा। और ये मैंने इसको यहाँ पे ऐसे कर दिया ताकि इतना एक पे हो जाएगा क्या, एक पे कर दिया और इसको 100 साइज कर दिया बॉल का। अब ये लगभग जो है ये मैच हो गया कि यहाँ से glitch होके ये यहाँ रुक रहा है। तो अब देखें ज़रा, और उसके बाद हम क्या करेंगे, इस लेयर को यहाँ से इसकी कॉपी ले लेंगे, डुप्लीकेट, यहाँ से इसको काट देंगे और इसके ऊपर से ये वाला इफेक्ट ही हटा देंगे, डिलीट कर देंगे, डिलीट, डिलीट और डिलीट, अगर मुझे अपना लोगो अपीयर कराना है तो, तो ये ऐसे हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने दो इफेक्ट कवर कर लिए हैं दोस्तों। नंबर एक, हमने सबसे पहले glitch इफेक्ट लगाया, फिर हमने उसके ऊपर लाइटिंग डाली कि कैसे एलईडी इफेक्ट बनाते हैं सीसी बॉल से। तो देखिए कैसे पिक्सल्स में ये इफेक्ट टूट गया है, ये भी बड़ा इनक्रेडिबल इफेक्ट लग रहा है। अब तीसरा इफेक्ट जो मैं आपको बताने वाला हूँ उसका नाम है RGB स्प्लिट। ये बहुत पॉपुलर इफेक्ट है, ये चैनल्स के थ्रू बनता है। आपने देखा होगा लोगो होता है उसके ऊपर एक, जब मैं आपको इमेज इफेक्ट बता रहा था तब भी मैंने बताया था चैनल्स में यूज़ करके। तो इसमें क्या होता है, एक रेड कलर की सेम इमेज और एक ग्रीन कलर की सेम इमेज और ब्लू कलर की सेम इमेज उसके ऊपर विगल करती हैं और वो इफेक्ट जनरेट होता है। तो देखिए अभी मैं आपको समझाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। ये लोगो यहाँ पे आ जा रहा है, तो इसके बाद इसी पे बना लेते हैं। तो नंबर एक करना क्या होगा, मैंने एक लेयर ली, इसकी डुप्लीकेट लेयर ली और उसको मैंने यहाँ रख लिया और इसके ऊपर मैंने इफेक्ट लगाया चैनल्स का, क्योंकि अगर मेरे को RGB चैनल्स में काम करना है तो फिर तो चैनल्स देखने पड़ेंगे, है ना। अगर मुझे रेड ग्रीन ब्लू में इसको अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूट करना है तो फिर तो चैनल्स में ही जाना होगा ना। तो हम यहाँ गए, इफेक्ट्स में गए, चैनल में गए, तो यहाँ पे बहुत सारे चैनल्स को चेंज करने की सेटिंग है, लेकिन मेरे को जो सबसे एक ज़्यादा पसंद है वो है सेट चैनल्स और शिफ्ट चैनल। तो अभी हम जो देख रहे हैं वो शिफ्ट चैनल है, क्योंकि इसे इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा ईजी है। शिफ्ट चैनल लिया और मैंने इस लेयर पे कहा, इस वाली लेयर पे आके, यानी कि ये जो हमारी आ, मैंने अभी कॉपी ली है, मैंने कहा कि इसमें क्या है, टेक रेड फ्रॉम रेड और टेक ग्रीन फ्रॉम ऑफ। तो हम मैंने कहा इस लेयर पे मेरे को ग्रीन नहीं चाहिए, टेक ब्लू फ्रॉम ऑफ, मुझे ब्लू भी नहीं चाहिए, सिर्फ रेड चाहिए, ठीक है। ऐसी मैंने डुप्लीकेट लेयर ली, इसमें मैंने रेड को ऑफ कर दिया और मैंने इसको कहा ग्रीन, ठीक है। और इसकी फिर मैंने डुप्लीकेट लेयर ली और उसके बाद मैंने इसको कहा, इसको कहा ऑफ और इसको कहा ब्लू। तो अब मेरे पास तीन लेयर आ गई हैं। <clears throat> अब मैं ब्लू को थोड़ा सा यहाँ रख लेता हूँ नीचे और इसको थोड़ा सा यहाँ रख लेता हूँ ऊपर और रेड को इसको थोड़ा सा रख देता हूँ यहाँ। तो अब मेरे को चाहिए कि जो मेरा मेन लोगो है उसके ऊपर ये तीनों लेयर की मैं पोजीशन की एनिमेशन हो, ऐसे पोजीशन की एनिमेशन हो टेढ़ी मेढ़ी, लेकिन उसके नीचे मेरा लोगो दिखाई भी दे। तो उसके लिए मुझे इन तीनों की ब्लेंडिंग चेंज करनी पड़ेगी और इन तीनों की ब्लेंडिंग मैं स्क्रीन भी कर सकता हूँ, तीनों की ब्लेंडिंग मैं ऐड भी कर सकता हूँ और तीनों की ब्लेंडिंग मैं लाइटन भी कर सकता हूँ। वो मुझे देखना होगा कि वो कैसा इफेक्ट मुझे चाहिए। तो देखिए किस तरह से यहाँ पे, अ, RGB की जो लाइटनिंग है वो अलग-अलग हो गई और कितना अच्छा भी इफेक्ट लग रहा है। लेकिन ये हमें दिखाना होगा जल्दी से, ताकि वो एक बार झटका सा मारे, जैसे glitch में झटका मार रहा है, है ना, ऐसे, और उसके बाद वापस अपनी जगह लोगो ठीक हो जाए। तो मैं क्या करता हूँ, इन तीनों को पकड़ के पहले इसको प्रीकॉम बना लेता हूँ। इसका नाम रख लेता हूँ स्प्लिट। इस लेयर के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे वो तीनों लेयर मेरे को दिख रही हैं जो मैंने अभी लिया था। इन तीनों को पहले पकड़ के इनकी पोजीशन वापस सेम कर लेते हैं। मैंने इसको हिलाया था सिर्फ आपको दिखाने के लिए। तो मैंने पी दबाया, कॉपी करा, पी दबाया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, पी दबाया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो तीनों की पोजीशन सेम हो गई है। ठीक है दोस्तों, और क्योंकि ये लाइटन मोड पे है, RGB तीनों की अलग-अलग वैल्यू है, तो देखिए किस तरह से ऐसा लग रहा है कि एक ही लेयर है। अगर मैं अब इसको हल्का सा शिफ्ट करके वापस आऊँगा तो आप देखना कैसे ये किस तरह का glitch आ रहा है। मैं इसको नच कर रहा हूँ कीबोर्ड से, तो देखिए कैसे इफेक्ट आ रहा है। तो इसका मतलब आप समझ गए कि मुझे तीनों में प्रॉपर्टी लगानी है पी के अंदर एनिमेशन की। और आपको मैंने कोड बताया था विगल, जो अपने आप ऑटोमेटिकली रैंडमली इसको मूव करता है। तो मैंने कहा एक सेकंड में मुझे चाहिए कम से कम छः बार मूव करे और उसका जो इंटेंसिटी होगी वो ट्वेंटी पिक्सल्स की इंटेंसिटी हो। मैंने इसको कॉपी करा, यहाँ पे इस वाली पोजीशन में गया, यहाँ पे भी चिपका दिया, और इसकी पोजीशन में गया, यहाँ पे भी चिपका दिया। अब देखिए ये अपने आप एक इफेक्ट बन गया। इसको मैं चला के दिखाता हूँ। ये देखिए किस तरह से RGB स्प्लिट हो रहा है। ये भी एक तरह का glitch है, है ना। तो ये glitch की दूसरी वेराइटी है जिसको हम RGB स्प्लिट के थ्रू करते हैं। अब हमारा इफेक्ट बन चुका है, इसको बंद कर लेते हैं। अब देखिए इसको दिखाना कैसे होता है, ये मैं आपको बताऊं, ये बड़ा कूल तरीका है, क्योंकि नीचे तो यहाँ पे तो हमारा प्रॉपर लोगो आ ही रहा है और यहाँ पे ये वाली एनिमेशन ख़त्म हो जाती है, तो इस वाली को यहाँ पे यहाँ पे काट दिया। अब मैंने कहा कि दो सेकंड दस फ्रेम पर ये glitch इफेक्ट ऑन होगा और बीस फ्रेम तक चलेगा और उसके बाद ये यहाँ पे कट हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए क्या होगा अगर मैं पूरी एनिमेशन को चलाऊं।
और मैंने यहाँ पे आके नीचे वाली लेयर कट कर दी यहाँ पे, क्योंकि नीचे वाली लेयर नहीं चाहिए। अब देखिए, और जहाँ पे आपको नेक्स्ट लेयर चाहिए वहाँ पे आप इसको स्प्लिट के बाद भी कहीं चाहिए तो उसको आगे रख लेते हैं। ये देखिए ऐसे। तो अब क्या होगा, स्प्लिट होने के बाद, RGB स्प्लिट होने के बाद ये ऐसे दिखेगा। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये तीनों इफेक्ट समझ में आ गए हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो मेरी वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी यूट्यूब पे। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करके कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।